Hey everyone, welcome to Shom's IAS. मैं हूँ शिवांगी शर्मा और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं क्लास नाइन्थ का chapter three which is poverty as a challenge. So last two videos में हम लास्ट टू चैप्टर डिस्कस कर चुके हैं। So here is chapter three. So जैसे ही ना चैप्टर के नाम से पता चल रहा है, आज हम डिस्कस करने वाले हैं इंडिया का biggest challenge which is poverty. So जब से इंडिया इंडिपेंडेंस इंडिपेंडेंट हुआ है, पॉवर्टी एक ऐसा चैलेंज है वो जो उस टाइम भी था और आज तक भी चला आ रहा है। पॉवर्टी को इंडिया का सबसे बड़ा चैलेंज माना जाता है। देखा जाए तो इंडिया का हर पांचवा पर्सन पुअर है, मतलब around twenty seven crore of the people in India are poor according to twenty twenty eleven twelve survey. So अब देखो, इंडिया पूरे वर्ल्ड में सबसे गरीब कंट्री है। गरीब कंट्री इन द सेंस सबसे ज़्यादा गरीब लोग इंडिया में ही हैं। सो बेसिकली पॉवर्टी है क्या? पॉवर्टी वो वाली पॉवर्टी वो सिचुएशन है जब एक कोई भी पर्सन अपनी बेसिक नीड्स नहीं पूरा कर सकता। Basic needs in the sense उसके पास खाने के लिए फूड नहीं है, उसके पास रहने के लिए शेल्टर नहीं है, उसके पास एजुकेशन नहीं है, एजुकेशन करने के मतलब एजुकेशन करने लायक नहीं है, ही इज़ नॉट एलिजिबल, ठीक है। उसके पास पीने के लिए साफ़ पानी नहीं है, ये सिचुएशन। उसके पास पहनने के लिए क्लोथ्स नहीं है, उसके पास हेल्थ केयर नहीं है, जो बेसिक हेल्थ केयर है, जब इसके उसके पास नहीं है, ये वाली सिचुएशन को हम बोलेंगे कि वो आदमी पॉवर्टी में है, जब कोई आदमी अपनी बेसिक नीड्स ही नहीं पूरी कर पा रहा, ठीक है। अब ना हमें कैसे पता चलेगा कि कोई आदमी गरीब है या नहीं? इसके लिए ना हमारी गवर्नमेंट ने एक क्राइटेरिया बना के रखा है जिसको हम बोलते हैं पॉवर्टी लाइन, ठीक है। अब पॉवर्टी लाइन ना बेसिकली तो हर पर्सन के लिए, सॉरी हर कंट्री के लिए अलग अलग होती है। तो पॉवर्टी लाइन बेसिकली है क्या? तो गवर्नमेंट ने ना एक फिक्स इनकम लेवल और एक फिक्स कंजप्शन लेवल दे फिक्स करके रखा है। जब वो आदमी का इनकम लेवल और कंजम्पशन लेवल उस फिक्स्ड लेवल से कम हो, तब हम बोलेंगे कि वो आदमी पॉवर्टी में है, वो आदमी पुअर है। देखो ठीक, अब जैसे कि मैंने आपको बोला कि इंडिया में ना, मतलब इंडिया का जो पॉवर्टी लाइन है, जो बेसिक पॉवर्टी लाइन है, वो है eighteen eighteen hundred and sixteen rupees per month and thousand rupees per sorry eighteen hundred and sixteen rupees per month for rural area, thousand rupees for urban area. अब इसका क्या मतलब है? मतलब जो आदमी अगर वो रूरल रूरल एरिया में है, वो अगर एट हंड्रेड एंड सिक्सटीन रुपये पर मंथ कमाता है, एटीन एट हंड्रेड और सिक्सटीन या फिर उससे अबव पर मंथ कमाता है, तो इसका मतलब वो पुअर नहीं है, वो पॉवर्टी लाइन से नीचे नहीं आता है। बट अगर वो एट हंड्रेड एंड सिक्सटीन रुपीज़ से कम कमाता है तो इसका मतलब वो पुअर है, ठीक। वैसे ही इंडिया का ये क्राइटेरिया है, बट अगर हम अमेरिका के बारे में बात करें, अमेरिका में अगर आ, किसी पर्सन के पास कार है तो वो अबव पॉवर्टी लाइन है, बट कार नहीं है तो वो बिलो पॉवर्टी लाइन है, ठीक। अपार्ट फ्रॉम दिस एक और क्राइटेरिया है, वो है फूड के अकॉर्डिंग। मतलब अगर एक आदमी वो अगर रूरल एरिया में है, वो twenty four hundred calories पर पर डे लेता है, मतलब हर आदमी अगर ट्वेंटी फोर हंड्रेड कैलोरीज लेता है per month, sorry per day, तो इसका मतलब वो गरीब नहीं है इन रूरल एरिया, और two thousand one hundred and urban area. अब आप बोलोगे कि two four two thousand and four hundred इसमें रूरल एरिया में क्यों और ट्वेंटी वन हंड्रेड इसमें अर्बन एरिया में क्यों? इसका रीज़न ये हो सकता है कि कहीं ना कहीं जो रूरल एरिया होता है ना, उधर ज़्यादा काम होता है, मतलब ज़्यादा कैलोरीज की ज़रूरत होती है, बिकॉज़ जानवरों का काम होता है, खेत का काम होता है। वैसे ही अगर हम यहाँ पे मनी का क्राइटेरिया देखें तो एट हंड्रेड एंड सिक्सटीन रुपीज़ और वन थाउजेंड, बिकॉज़ रूरल एरिया में ना महंगाई थोड़ी कम होती है as compare to urban area, ठीक है। ये तो बेसिक्स है। सो, अब ना हर साल में, हर फाइव ईयर में, सॉरी, पॉवर्टी लाइन को ना मतलब अगेन रिवाइज किया जाता है, जो कि एन एस एस ओ करती है, ठीक है। ये बेसिक कॉन्सेप्ट है एक। उसके अलावा पॉवर्टी एस्टिमेट्स, तो अब ना यहाँ पे हम, हम एक डाटा देखते हैं कि 1993-94 में जो टोटल पॉवर्टी रेशियो था हमारी कंट्री में वॉज 45%, 2004-5 में ये 37 हो गया, 2009-10 30 एंड 11-12 इट इज़ 22। अब ये डाटा ये तो दिखाता है कि हाँ हमारी पॉवर्टी धीरे धीरे कम हो रही है, बट इट्स देखो ना बहुत धीरे धीरे कम हो रही है, हमें और ज़रूरत है। देख रहे हो आप, मतलब टू ट्वेंटी टेन और ट्वेल्व के बीच में एट परसेंट कम हुआ, which is not too bad, but हाँ टू गुड भी नहीं है, क्योंकि एक पॉवर्टी एक ऐसा, एक ऐसी प्रॉब्लम है ना जो हमारी कंट्री को ग्रो होने में भी बहुत, यू नो, बहुत प्रॉब्लम ला सकती है, ला क्या सकती है, ला रही है। सो पॉवर्टी इज़ समथिंग जो हमें जितना जल्दी हो सके वो अपनी कंट्री से हटाना है, ठीक। उसके बाद है वल्नरेबल ग्रुप्स। वल्नरेबल ग्रुप्स क्या होते हैं? ये वो ग्रुप्स होते हैं जिनकी प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होती है कि वो फ्यूचर में पॉवर्टी, पॉवर्टी लाइन की बिलो आ जाए। मतलब ये वो वाले ग्रुप्स है, वेट सेकेंड, मतलब ये वो है जिनको जो ऐसा एस्टिमेट किया जाता है या ऐसी प्रोबेबिलिटी है कि वो आने वाले टाइम पे जल्दी जल्दी पॉवर्टी लाइन के नीचे आ जाएंगे, ठीक। तो ये जो, जो हो, ये जो लोग हैं वो बेसिकली होते कौन से, वो जो शेड्यूल कास्ट के लोग हैं, यहाँ पे देखिए शेड्यूल कास्ट के लोग हैं, शेड्यूल ट्राइब की हाउस होल्ड है। उसके अलावा जो रूरल एरिया के लोग हैं, रूरल एरिया है, फिर जो एग्रीकल्चरल लेबर है, ये ज़्यादा, इनकी ज़्यादा प्रोबेबिलिटी होती है कि ये पॉवर्टी लाइन के नीचे गिर जाए। यहाँ पे देखो, ठीक।
ट्वेंटी इलेवन ट्वेल्व में out of hundred forty three percent number out of hundred, forty three on hundred है ये शेड्यूल ट्राइब के लोग गरीब थे। सेम ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी टू जो कैजुअल लेबर फार्म है रूरल वो thirty four, casual labour farm non, casual labour non farm urban thirty four. देख रहे हो, मतलब ये वो लोग हैं जो जल्दी पॉवर्टी का शिकार हो सकते हैं, ठीक। उसके बाद है wait a minute, inter state disparities. ये क्या है? अब हम देख रहे हैं ना कि ऐसा नहीं है कि हमारी स्टेट में कि मतलब हर स्टेट में पुअर का कितने पुअर है वो इक्वल है। हर हर स्टेट में ये डिसपैरिटी है कि हर एक स्टेट में ना लोगों के पुअर होने का रेशो अलग अलग है। कैसे, हम यहाँ पे देखते हैं कि ट्वेंटी नाइन परसेंट मतलब टू थाउजेंड इलेवन ट्वेल्व में देखें तो मध्य प्रदेश, Assam, उत्तर प्रदेश, बिहार और उड़ीसा, इन्हीं ट्वेंटी वन परसेंट तो यही यही स्टेट्स कवर करते थे। उनमें से ही सबसे ज़्यादा जो पुअरेस्ट स्टेट्स थी वो थी बिहार एंड उड़ीसा, जिसमें से बिहार का जिनका पॉवर्टी रेशियो था thirty three point seven and thirty three point six respectively. So ये ना बहुत बड़ा रेशियो है अगर आप देखो तो। अगर हमारी कंट्री का हंड्रेड परसेंट में से ट्वेंटी वन पॉइंट नाइन यही कंट्रीज़ वो कर रही है, जिसमें से भी बिहार का thirty three point seven poverty ratio है और उड़ीसा का है थर्टी टू पॉइंट सिक्स। देख रहे हो। और वैसे ही कुछ कुछ स्टेट्स ऐसे हैं जहाँ पे पॉवर्टी बहुत ही कम है, जैसे केरला, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, गुजरात एंड वेस्ट बंगाल, ठीक है। पंजाब और हरियाणा, ऐसे जगहों पे भी जल्दी जल्दी जो है पॉवर्टी रिड्यूस हुई थी, ठीक। तो यहाँ पे हमें ये देखने को मिलता है कि अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग अलग-अलग तरह से लोग पॉवर्टी से ग्रसित है। लाइक हमें अभी पढ़ा कि उड़ीसा और बिहार जैसे जो स्टेट्स हैं वहाँ पे सबसे ज़्यादा पॉवर्टी देखने को मिल रही है, ठीक है। उसके अलावा अगर हम यहाँ देखें तो ग्लोबल पॉवर्टी सीनेरियो अगर हम पढ़ें कि ग्लोबली लोग पॉवर्टी को कैसे देखते हैं, तो जैसे वर्ल्ड बैंक ने डिफाइन किया है कि जो आदमी one point nine zero dollar से कम कमाता है पर डे वो पॉवर्ट वो पॉवर्टी में है, ठीक है, one point nine two dollars. अगर कोई आदमी one point nine zero dollar से ज़्यादा कमाता है तो वो पॉवर्टी लाइन के अबव है, अगर कम तो वो पॉवर्टी लाइन के बिलो है। तो नाइनटीन नाइन्टी में जो पूरे वर्ल्ड का पॉवर्टी रेशियो था it was thirty six percent, but to twenty fifteen में it turn into ten percent, तो अराउंड ट्वेंटी सिक्स परसेंट का डिक्रीमेंट है, विच इज़ वेरी गुड, ठीक है। अब देखो टेन परसेंट है पूरे वर्ल्ड में, उस टेन परसेंट से भी हमें ये देखने को मिल रहा है कि जो सबसे ज़्यादा जो सबसे ज़्यादा पुअर कंट्री है वो इंडिया है। ऐसे क्यों? अब इसका रीज़न भी हम आगे पढ़ेंगे। बट एक और कंट्री है चाइना। चाइना में बहुत जल्दी पॉवर्टी रिड्यूस हुई। देखो 1981 में इट वाज 88.3% लोग चाइना में पुअर थे, बट जैसे ही 2008 आया इट टर्न्ड इट टू 14.7 और 2019 आते आते 0.6, विच इज़ अ मैसिव डिक्रीमेंट। तो देखो कितना, कितनी अच्छे से चाइना ने यू नो इम्प्रूव किया पॉवर्टी रेशो को हटाने में। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि कैसे countries, not countries sorry, but हमारी इंडिया की स्टेट्स में कितनी पॉवर्टी है, ठीक। उसके बाद यहाँ पे अब हम पढ़ते हैं कॉजेज ऑफ पॉवर्टी। अब हमने तो ये देख लिया कि पॉवर्टी काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम है। अब पॉवर्टी आई कहाँ से, रीजंस क्या है, कॉजेज क्या है, ये एक बड़ा क्वेश्चन अराइज होता है, ठीक है। अब देखो जैसे कि हम लोगों को पता है कि हमारी कंट्री, हमारी कंट्री को बहुत टाइम तक ब्रिटिश, मतलब हम ब्रिटिश, मतलब हम लोगों काफ़ी टाइम तक ब्रिटिश लोगों के गुलाम रहे, ठीक है। तो ये ना एक बहुत ही बड़ा रीज़न है कि हमारी इकोनॉमिक डेवलपमेंट नहीं है, क्योंकि उन्होंने ना हमारा जो भी ट्रेडिशनल हैंडीक्राफ्ट था उसको रुइन कर दिया। हमारे इंडिया में कितना ब्यूटीफुल ट्रेडिशनल हैंडीक्राफ्ट है, इस चीज़ से हम सभी को पता है, ठीक है। बट उन्होंने ना रुइन कर दिया, हमारी टेक्सटाइल को उन्होंने डिस्करेज किया। हमारे पास कितने सारे तरीके थे, हमारे पास हमारा जो एग्रीकल्चर है, हमारे हमने लास्ट चैप्टर्स में भी पढ़ा था, अराउंड 75% ऑफ जो कंट्री है ना, कंट्री का हमारा एम्प्लॉयमेंट वो एग्रीकल्चर पे ही बेस्ड है, ठीक है। अब देखो एग्रीकल्चर हम आ, लोगों को ना कितना ही एम्प्लॉयमेंट देगा, काफ़ी देता है, बट मैक्सिमम ऑफ द लोग ना अभी भी खुद ही अपनी फैमिली को मिला के अपने एग्रीकल्चर का काम ख़त्म कर देते हैं, तो इतना एम्प्लॉयमेंट नहीं है। और जो लोग हैं ना जो मतलब शहर, गांव से आके, हमेशा आपने देखा होगा गांव से लोग शहर में शिफ्ट हो जाते हैं जॉब के लिए। कभी कभार ना लोगों को जॉब नहीं मिलती है, प्रॉपर जॉब जो वो डिज़र्व भी करते हैं, कभी कभार ना मिलती नहीं है, काफ़ी रीजंस हो सकते हैं। तो लोग को कुछ ना कुछ तो करना ही है, ऑफकोर्स पैसे तो कमाना ही है। तो लोग रिक्शा पुलर बन जाते हैं, वेंडर्स बन जाते हैं, कंस्ट्रक्शन वर्कर बन जाते हैं, डोमेस्टिक सर्वेंट्स वगैरह बन जाते हैं। तो ऑफकोर्स इससे भी हमारे इकोनॉमिक डेवलपमेंट में फ़र्क तो पड़ेगा। उसके अलावा है ह्यूज इनकम इनइक्वालिटीज़, स्टेट्स को नहीं बट अब हम देखेंगे ना मेंस और वुमेंस के बीच में ही कितना ज़्यादा इनकम इनइक्वालिटी होती है, ठीक है। अब हमारी कंट्री में लैंड और अदर रिसोर्सेज का ना डिस्ट्रीब्यूशन भी बहुत अनईक्वल है। अगर एक स्टेट में बहुत सारे रिसोर्सेज हैं तो ऐसा हो सकता है कि मान लो सपोज कि हिमाचल है, हिमाचल के पास बहुत सारे रिसोर्स है, ठीक है, बट उनके पास ना इतनी टेक्नोलॉजी नहीं है कि वो उस रिसोर्स को यूज़ कर सके। अब हम जाते हैं दिल्ली, दिल्ली में हमारे पास टेक्नोलॉजी है बट हमारे पास उतने रिसोर्स ही नहीं है। अब रीज़न क्या है कि अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है लैंड और रिसोर्सेज का। जैसे जो विलेज हिमाचल है, हिमाचल में काफ़ी लैंड है, काफ़ी यू नो क्रॉप भी उगती है, बट उस लैंड का मतलब फार्मिंग के अलावा और भी तो यूज़ हो सकता है, जैसे हम दिल्ली में कर सकते हैं, फैक्ट्री सेटअप कर सकते हैं, बट वो है कि दिल्ली में इतना लैंड अवेलेबल नहीं है, आप समझ रहे हो राइट। आप अब उधर देखो कि हम कैसे इसको इंटरकनेक्ट कर सकते हैं, ठीक। तो जो अब लोग हैं, अब देखो अगर कंट्री है, पॉवर्टी है, गरीबी तो बढ़ेगी, पॉपुलेशन बढ़ेगी, डिमांड भी बढ़ेगी, ठीक है। जब स्मॉल फार्मर्स होते हैं ना, कभी कभी उन्हें भी बहुत पैसे की ज़रूरत पड़ती है। फॉर एग्जांपल उन्हें उन्हें मशीनरी चाहिए, राइट। मशीनरी इज़ समथिंग जो चाहिए ही चाहिए फार्मिंग के लिए। फिर उसके अलावा भी काफ़ी पर्सपेक्टिव होते हैं, ठीक है। तो अब देखो, तो उन गरीब लोगों को ना कभी पैसे खर्च करने पड़ते हैं, तो वो क्या करेंगे, वो लोग लोन नहीं लेंगे। और कभी कभार ऐसा होता है ना कि वो लोन को रीपे नहीं कर पाते पॉवर्टी की वजह से, जिसकी वजह से ना फिर वो होता है कि वो डेट रह जाता है, ठीक है। ऐसा भी होता है कई कभार। तो अब लोगों को सीड्स भी खरीदने हैं, फर्टिलाइजर्स भी खरीदनी है, पेस्टिसाइड्स भी खरीदने हैं। जैसे हमने पढ़ा था लास्ट चैप्टर्स में कि जो H H Y seeds, H Y V seeds है, वो कितना ज़्यादा फर्टिलाइज़र और इरिगेशन की डिमांड करते हैं, साथ में उनको पेस्टिसाइड्स भी चाहिए। तो ऑफकोर्स फार्मर्स को तो अपना बेस्ट रिजल्ट निकालना है ना अपने क्रॉप्स में, तो लोग अपना, तो लोग ऑफकोर्स बोरो करेंगे। जैसे हमने पढ़ा था कि लोग जब अपनी विलेज से बोरो करते हैं तो उनके पास उतना पैसा, उतना जब वो हाई इंटरेस्ट चार्ज करते हैं तो ऑफकोर्स वो सर्कल बन जाता है, you know, मतलब हाई इंटरेस्ट चार्ज कर रहे हैं, इतना वो कमा नहीं पाते यूजुअली, तो वो भी काफ़ी बड़ा रीज़न हो सकता है पॉवर्टी का। उसके बाद है एंटी पॉवर्टी मेजर्स। अब देखो ये है कि सिंस एटीज़ इकोनो इंडिया की इकोनॉमी ने ना ग्रोथ की है। ये हमें देखने को मिला कि इंडिया ने ना, इंडिया की इकोनॉमी काफ़ी फास्ट ग्रो करने वाली इकोनॉमी बनी। तो इसके अलावा इकोनॉमिक ग्रोथ में ना एक पॉवर्टी एक ऐसा रीज़न है जो हमेशा टांग अड़ाएगा। अगर इकोनॉमिक ग्रोथ हो रही है तो पॉवर्टी कहीं ना कहीं कोई ना कोई रीज़न बनकर आएगा। ऑफकोर्स ये बनकर आएगा क्योंकि पॉवर्टी एक चैलेंज है ना। अगर देश गरीब है तो ऑफकोर्स इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो ही नहीं सकती। इकोनॉमिक डेवलपमेंट के अलावा भी अगर पॉवर्टी क्या सिचुएशन है, हमने अभी पढ़ी, लोग एजुकेशन नहीं है लोगों के पास, लोगों के पास एजुकेशन नहीं है तो ऑफकोर्स नॉलेज की भी कमी आएगी, ठीक है। नॉलेज की कमी है तो आगे जाके भी वो इकोनॉमिक इकोनॉमिक इकोनॉमी के डेवलपमेंट के लिए कुछ ना कुछ प्रॉब्लम खड़ी करेगा ही करेगा, ठीक है। उसके लिए गवर्नमेंट ने जो चलाई है ना, जो स्कीम्स है, वो उन स्कीम्स को हम यहाँ पे रीड आउट कर लेते हैं। Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act, MNREGA, आपने सुना होगा, जिसमें गवर्नमेंट गारंटी देती है हंड्रेड डेज ऑफ वर्किंग, जिसमें से जो है वुमेंस के लिए और एस सी एस सी के लिए अराउंड ट्वेंटी थ्री परसेंट सीट्स जो है वो रिजर्व है, ठीक है।
अब देखो यहाँ पे है एससी के लिए 23 परसेंट, एस टी के लिए 17 परसेंट और वुमेंस के लिए 53 परसेंट। तो जो वुमेंस हैं जो हाउस होल्ड का ही काम करते हैं, वो मतलब जो जो ज़्यादा पढ़ी लिखी नहीं है इन द सेंस, ठीक है, और जो एक एक हाई लेवल जॉब के लिए एलिजिबल नहीं है, तो उनके लिए गवर्नमेंट ने ये मनरेगा एक्ट लाया है, ठीक है, कि आपको हंड्रेड डेज तो मिलेगा ही मिलेगा, गारंटी है, ठीक है। उसके बाद है प्राइम मिनिस्टर रोजगार यो, रोजगार योजना and it's S G S Y, जो कि जो कि ग्राम स्वरोजगार योजना है। उसके अलावा उसके बाद है मंत्री ग्रामोदय योजना, प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना, अंत्योदय अन्न योजना एंड ठीक है। उसके बाद देखो अब पॉवर्टी हटानी है ना, पॉवर्टी के लिए चैलेंजेस तो आएंगे, बिकॉज देखो हमने पढ़ा ना कि मोस्ट ऑफ द कंट्रीज है, कंट्रीज नॉट सॉरी स्टेट्स, अब ना ऐसे अब पॉवर्टी कैसे हो सकती है? इसका मतलब है कि लोगों के पास एजुकेशन नहीं है, शेल्टर नहीं है, हेल्थ केयर नहीं है, जॉब सिक्योरिटी नहीं है, सेल्फ कॉन्फिडेंस नहीं है, जेंडर डिटर्मिनेशन डिस्क्रिमिनेशन बहुत हो रहा है। अब अब अभी भी चाइल्ड लेबर आपको देखने को मिलेगा। अभी भी अगर आप गांव वाले इलाकों में जाओ तो अभी भी आपको ढाबों में या कहीं भी छोटे बच्चे काम करते हुए नजर आएंगे, विच आर अंडर फोर्टीन, ठीक है। तो अब ये चैलेंजेस हैं कि लोग इतने गरीब हैं कि उन पे ना उनको उनके पास वो एजुकेशन नहीं ले पा रहे, या तो फिर लोगों पे ना इतना कॉन्फिडेंस नहीं रहा है कि क्या हम पढ़ेंगे, क्या हम अपने बच्चों को पढ़ा के क्या वो आगे लगेंगे नहीं लगेंगे, एक ना वो अब बोल सकते कॉन्फिडेंस नहीं है उनके पास, रहने के लिए शेल्टर नहीं है, तो वो वो ना एक प्रॉब्लम है, एक चैलेंज है हमारी कंट्री के लिए कि पॉवर्टी को, एक पॉवर्टी इतना बड़ा चैलेंज है जो हमारी कंट्री को डेवलप होने ही नहीं देगा। तो अपनी कंट्री को हमें डेवलप करना है तो पॉवर्टी को हमें हटाना होगा, ठीक है। जो लोग हैं जिनके पास फूड नहीं है, होम नहीं है, क्लोथ नहीं है, पीने के लिए पानी नहीं है, ये सब कुछ हमें हटाना ही पड़ेगा ताकि पॉवर्टी हट जाए और हमारा कंट्री, हमारी कंट्री विच इज़ इंडिया, वो और से जितना हो सके उतना डेवलप हो। तो जैसे हमने स्टार्टिंग में पढ़ा पॉवर्टी एज अ चैलेंज, हमें इस पॉवर्टी, इस चैलेंज से लड़के पॉवर्टी को ख़त्म करना है। So here that is it for today's video. And so अब हमारा एक लास्ट चैप्टर रहता है फॉर क्लास नाइन्थ इकोनॉमी, जो हम नेक्स्ट चैप्टर में ख़त्म कर देंगे। So here thank you, thank you very much.